पुर बन्चित अखो ये बार कंग्रेसर प्रापदत्याक दिजेन हर्मार। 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 जुग दाद करीवा एड़ु गराकी नेता है। निर्भासुनी प्रस्टार बाबे माजोली तुपसित है से गोरब गोगए। फेरीये कमला बारी खाता तुपसित है कंग्रेसर प्रापदत्याक दिजेन हर्मार। प्रापदत्याक दिजेन हर्मार। जुग दाद करीवा दिजेन हर्मार। कि यह असे है के होल बाबे में थाए है। झानले प्रापदत्याक प्रापदत्याक दिजेन हर्मार। ज थयुग दानले दिगतधके कातरलीकृए। प्रापदत दिणानने केहतिक्षत्यूली करुशली ठीजाई और रखात्याक दोटनी है को जर्मार। प्रेशल लहे ग्लासबूर शस्माबूर थाको। किन्तों बीजेपी जीडोले तेहों बदनाम कोईले, तेहों जीडोरे बेभाहर कोईले, तेहों पब्लिक प्रेसों दोलाबूले बाद्यों हो। जार फलोट इन्फेक्शनल विविदन आमार एन्नेध होनार हमोस्याबूर होब पारे। मैंने दुख लगे जे आजी किमान तलोले बीजेपी जाब पारे। बीजेपी बहुत बहुत कहिनी मानु आसे। जे आन्नेध होनार राजनिती अखा कुरब पाराजायाई। तपन कोगे देवर फलोले प्राप मुँ एन्नेध होनार राजनिती हासा क कुबले अखा कुरा नासे। अरो हैकरने मुँ अखा भविस्धत बिसारूँ जे तेहानु के जी इमान दिनों प्राम बदनाम को बुले सोला एशे, करेक्टर डिफर्मेशन को बुले बिसारी एशे, दुई जो नोके, तेया नोके, खमा खुचा करो, जुजी पो लागे तो खन्मुख़ पा जुजग, आरो अधर्ख बित्ती राजनीती जुगे दी जुगे दी जुज अधर्व एटी मेथारों कि उपोसी थोई, लुपतनामे तरे उल्ठा करा लगते जब दो पोईशे, ग्रीन बास्खन. यह भाब दो खन्दाईम ःविचे दी जुट पेजिए, ता बस तैंटे इह अंपब दोब महारी बिचेरी दिकी नाजानू, यह लिगाता है, नाजानू, गारी तोलो खिपनाईय कोईशे, जा यह लिगाता है, तरे फिरेका, पोईशे दिलेक। तो नहीं दूख साना मौलेक रिसी कर सोर्द मिलाना राइजिंग हळाता है और नहीं तूंगभा प्रेक्से अब्रेकाट प आत्लो अपने घृर सब्सक्राइदा टो डिभाला कीस दिए नहीं परोन मीलान दुहेजार सब्क्राई ड्युर्जिंग करिशी की देट आनो अटि को इसना पर हो कि मंत्री जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका दर्शकों को बस बता दू मैं कि आप 49 वे रेल मंत्री हैं कि पच्पन्वे संचार मंत्री हैं और दूसरे एलेक्ट्रोनिंग्स और सूचना मंत्री हैं बहुत भार है कंदे पर आपके देखिए जिस तरह से प्रदान मंत्री शी नरेंदर मोधी जी देश के लिए दिन रात मेहनत कर रहें अपना एक एक पल एक एक शन देश के लिए समर्पित कर रहें तो हमारे जैसे कई कारिकरताओं को लग जाना चीए पूरी तरह से जोटी जाना चीए अश्वनी जी जब 2047 की हम बात करते हैं हम उस भारत की बात करते हैं जो विक्सित हो चुका है तो इमारी से अपने दिल पर हाथ रख कर बताईए एक रेल मंत्री अपने रेलवे नेटवर्क को उस वक्त कैसे पाता है उस वक्त की ट्रेन हिंदुस्तान की जनता कैसे देख स इस मोदी जी की 10 वर्ष की लगेसी और 25 वर्ष का प्लान ये भारती जनता पार्टी का एक सपस्ट जनता के सामने भारत की जनता के सामने एक सपस्ट मेसेज है इस 10 वर्ष की लगेसी में आप देखो रेलवे में प्राक्टिकली करीब करीब बहुत सारे राजजी 100% इलेक् साट वर्षों में 20,000, 10 वर्षों में 40,000 करीब करीब आपके 30,000 किलोमेटर नए रेलवे ट्रैक मने यानि जर्मनी का जितना रेलवे नेटवर्क है उतना रेलवे नेटवर्क भारत के रेलवे नेटवर्क में जुड़ा पिछले साल 5000 किलोमेटर जुड़े थे और इस साल भी कल की रिपोर्ट में देख रहा था 5246 किलोमेटर कल तक रेलवे नेटवर्क में जुड़े यानि हर साल एक स्विज़लेंड के बराबर रेलवे नेटवर्क बारत में जुड़ रहा है टोटली नए जनरेशन की वंदे-भारत ट्रेंस आई नमो बारत ट्रें आई आज वंदे-भारत ट्रेंस में हमारी जो मिडल कलासेज है और एस्पिरेशनल यूथ है उनको एक ऐसा अनुबह मिल रहा है जो दुनिया के बेस्ट से बेस्ट रेलवे सिस्टम में मिलता अब बारत ट्रेंग अपने आप में बहुत ही successful है, regional transit के लिए, अब वधराः sleeper आ रही है, वधरे må्ट आ रही है अमड़्ोग त्रेन आ रही है, त्रेमे तो यह सब जो आप ने देखा, इन 10 वर्षो में विक्षित भारत बनाने के लिए जो foundational elements है जो foundation बनानी है नीव बनानी है वो नीव बनी है अगले पांच वर्षों में इस नीव को और मजबूत करेंगे मंद्री जी मैं एक सकिन आपको रोक रहे हैं कि ये नीव 2014 में रखी गई है इससे पहले फिर क्या हो रहा था इससे पहले अगर रेलवे की अगर मैं बात करूँ तो रेलवे को एक दूद दोने वाली गाय के बराबर समझा जाता था ऐसी कंडिशन थी जिसमें रेलवे मिनिस्टर्स केवल किसी गाड़ी के स्टॉपज या गाड़ी के एक्स्टेंशन या नई गाड़ी के अनौंस्मेंट पे ध्यान देते थे पट्रियों की केपैसिटी है कि नी उसकी कोई चिंता नहीं होती थी इस तरह से रेलवे का प्रसाशन चला रहे थे ततकाली तब की रेलवे मंतरी और तब की सरकारें जिसमें रेलवे फोकस नहीं था पैसेंजर फोकस नहीं था केवल अपनी राजनिती फोकस थी मोधी जी ने depoliticize किया railway को railway को एक technical तरीके से operational efficiency की तरीके से नई technology को absorb करने के तरीके से उस चीज को मोधी जी ने अपने primary focus में लेके आए railway के budget को merge किया general budget में जहां मात्र 15,000 करोड के आसपास मिलते थे general budget से बारती railway को आज 2,52,000 करोड रुपे का railway का budget support मिलता है funding बड़ी, काम बड़ा, कई तरीके reforms हुए बहुत सारे करीब 38 ऐसे major structural reforms हुए जिसके करण आज railway एक ऐसी परिस्तितियों में आई है कि अब अच्छी एक foundation बन गई 10 वर्षों में आने वाले पाच वर्षों में इस foundation को और strong करेंगे कई जो नई technologies ले के आएं उनको और ज्यादा strengthen करेंगे और उसके बाद में उसके आगे वाले 20 सालों में railway एक अलग नया सुरूप देखे पर बाच्छी एक है अ मुली एस की वज्यादाद न Oke और आए बाचालाद आएं to. A lot has been said about influencers and the influence they have and what do they do with it. एक बहुत infamous dialogue है, बोला गया था किसी platform पर कि influencers तु बिकाउं है. कोई भी brand जाकी उनको कितने भी पैसे दे सकते हैं and they'll say whatever. Right? So, has that changed in the industry? Shantanu, why don't you pick that question? Has that, is there a conscious thought now on what idea, what brands, what kind of thinking are you really going to put out through yourself and through your brand? See, the thing is, what has happened over time is the influence of market is sort of saturated. Now when you're talking about brands, they understand the importance of marketing and branding in a very subtle way. It has to be universal in nature, right? It can't be like, okay, I'm watching an ad. It shouldn't be evident that I'm watching an ad. It beats the purpose of influencing anything. So what happens in that scope is is you have to build your own brand which is organic, which is natural. And to have that, you need to have a core audience. So there are a few things which a community will always relate to. Joy, pain, and salvation. So, I come from a place where we have seen all three of those things. And pride. And of course, pride. Like Janvi said, pride in our own culture. So, if you sort of can capitalize on four different or maybe one of those things, you can start relating to people more. Be it through art, be it through social media, be it through travel, be it through any medium, whatever you call it. So the moment you start building that particular sense of collectiveness among a group of people, be it a small group of people who listen to same kind of music, maybe have been through same kind of experiences, so you start building a niche. And that niche will give you that originality. And that's what the brands look for. They want to be more niche in their approach and they want to also encompass that organic nature of influencing people. So the days of putting an advert out or hiring an influencer just because they have a million followers is gone. Now what they look for is the authenticity. Numbers don't matter anymore. It's how organic your reach is. Is that true? Numbers don't matter? No. Most of them are bots. I would say authenticity definitely matters more than numbers because it's like, it's a story on your page, you know, as the panel says, we are storytellers and the story of our lives is on our page. So brands really, really look for that. They don't look for somebody who's doing one mobile phone ad one day and then another the next day for sure. But when you tell me this, when do you, since you are the brand, you are the influencer, when do you stop being the influencer? When do you start being that person? It's, or is it, or that Lakshman Rekha simply does not exist? That's such a good question. I think the onus of drawing that line is actually on the influencer because we know people who do this like first thing in the morning and even on Saturdays, Sundays, but for us, it was very clear right from the beginning that we weren't leaving one corporate rat race to get into another. So, you know, we made it a point to kind of draw that line that two days in a week, we are not, like weekend, not necessarily that Saturday and Sunday, but sometimes because of work, Sunday has to be dedicated to work. So we take Monday off. You know, so I think it's really up to the content creator or the influencer to draw that line and there's no like clear definition of where it starts and where it stops. But yes, at the end of the day, it does kind of permeate into, you know, a lot of the things that you do and a lot of times throughout the week. Vir, I think as Shantanu said, if you're being authentic with your audience, it feels so effortless. Sometimes you're working, but it doesn't even feel like work because you're actually putting a very authentic part of yourselves out into the world. So the boundaries are also very blurry sometimes. You have to be up for it because if I'm going on holiday, I don't want my phone around me. I don't know how you guys do it. But moving on, we're coming to the closing of this session. I want to quick sort of last comments on where is this going? We also see a lot of, like you said, we have saturated the content across platforms, more and more platforms, more and more content, more and more influencers, so to say. There are also a lot of one-time hits and one-time wonders. So, how, where is this going and what next for influencing? Like I said, Bollywood now acknowledges, politicians acknowledge, brands of course acknowledge. what next now in this influencer journey? Shantu, you and then I'll go around. I think the whole market dictates a socio-economical change through the eyes of an influencer, through the eyes of social media basically. That's the greatest influence we can have. Right? So, I think it's about reform, it's about socio-economical change that can be brought about through the strong medium. change and reform through influencing. Influencing. That's powerful. Yeah, I think that's where we're headed. Like, be it any political party, be it any sort of form of rules or any ministry, there's always social media handled, right? So, for example, I've worked with the Ministry of Culture, so they have ongoing social media campaign regarding stuff. So, people have recognized the importance of it. And I think it's slowly seeping into the whole reform movement. And it is an independent industry which is going to grow as we are growing as artists and influencers and we have to deal with it. Janvi? I think it is just the beginning what you're looking at right now. And because alag-alag content creators saamne aare hai hai, alag-alag content saamne aare hai hai, which is taking the country forward for sure. but I also think over the time it will be like agar aap apne audience ka saath, apne content ka saath valuable hai, so it will be a long game for sure. Value add is your thing. Yeah, value addition is the key. And value will create virality in the long run also. So that consistency and authenticity as we're discussing the previous question also ki mere liye wo Lakshman rekha nahi hai. I am the same person on social media and offline also. So I'm the same. And agar aap itna authentic hote hai na toh it is actually very effortless to put out content in a long run also. So that kaam nahi lagta hai as they used to say. Kaam toh lagta hai. Building on that you can put up a facade for a day or two a month max. But when you're putting out content ki roze agar dalna hai tu woh facade drayega nahi zyada time tak. You know your authentic self will come out. Closing I just think that the idea of celebrity that all of us grew up with you know movie stars etc. is dissipating now. It's a very fluid concept. So all of us decide what niche we want to cater to what our community is. So overnight virality is also not a bad thing because that might help somebody like this tea seller that we were talking about before the panel. It might democratize and bring so much empowerment to a community and I think that's what's important to remember that all of us are thriving in our little niches and doing the best we can for our little communities out there. That's nice. the lady said it all. I would just say that I love the fact that it has become democratized now. Until a few years ago there was this perception that not everybody can become an influencer or this or that. It wasn't even considered a profession. now the beauty is that if you have the talent if you have the dedication if you have the skill anybody can do that and that's an amazing thing in a country like India where so much can be done to highlight different corners different facets landscapes culture food so that I think is just the beginning and it's going to evolve and grow into an amazing industry and a platform. And I think it's going to be like it depends on creator to creator. Someone wants to be a celebrity, someone wants to get into a movie or maybe an audience. There's a space for all. And I think we should look forward to be a change maker for the country now to represent that content that can bring and evolve your country and take it forward. I think what we can build consensus on this panel is about the next step is going to be bringing about change. The influence is is going to get into the change that you bring. I loved what you said, Janvi, about value will define virality. And I loved what Shantanu also said about how impact is going to be a major focus as well. So, yeah, looking forward to that time. Like I said, whoever you are, how much ever you can raise your eyebrows to influencers or what they do, you cannot ignore them anymore. They are everywhere and they've got you looking at looking at the stuff that they want, how they want, and that is, you know, just the times we all have to accept and make. On that note, thank you all so much for joining us and all of you over here. Thanks so much. Ladies and gentlemen, it's my privilege to welcome Sri Nitin Gadkari, Union Minister of Road, Transport and Highways Government of India, to talk about the road to 370. Well, it is the election year and he is in conversation with News 18's Amish Devgan. A huge round of applause, ladies and and gentlemen. Welcome, sir. Thank you. And now, this session is the beginning of which we waited a long time. Nitin Gadkari is with me, Kendri and Mantri are, Bharatia Anta Party of the whole and the rest of the world. Nitin Ji, you have a Abhinandan so, let's do it. Let's do it. Let's do it. Nitin Gadkari के लिए कहा जाता है कि बंदा तो सही है लेकिन पार्टी गलत में आ गया है ऐसा क्यों है यह तो बिल्कुल गलत है पार्टी भी सही है और बंदा भी सही है मैं मैंने अपने जीवन की शुरुवात संग के स्वेंशोक के रूप में और विद्यार्थी परिशत के कारेकरत के रूप में हुई और जो भी मैं आज कुछ, जो भी कुछ हूँ, जो मेरे में अच्छा ही है ये दोनों संगटन के कारण ही है, जो सब अच्छा ही है तो I am very much proud of my convictions और मैं अगर अच्छा हूँ, तो मेरी party अच्छी है और मैं अगर अच्छा हूँ, तो मेरे ideology अच्छी है इसी यही बात में आपको कह सकता हूँ लेकिन आपको नहीं लगता आप राजनीती में गल्ती से आ गए आप कहते हो, मैं पोस्टर नहीं लगवाँगा चाय पानी में खर्च नहीं करूँगा तो चुनाव कैसे जीतेंगे गटकरी जी ने आप अगर मेरे constituency में आओगे है तो मैंने ये बात कही कि मैं जातियवाद और संप्रदाइकता को नहीं मानता हमारे प्रधान मंत्री जी ने कहा है सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास तो मैं अपने constituency में जो मेरे मददार है उनको मैं अपनी family समझता हूँ, परिवार समझता हूँ और 10 साल मैंने जो कुछ काम किया उससे मेरा नाम भी लोगों से परिचित हुआ है और मेरा काम भी परिचित हुआ है और इसलिए मैंने कहा कि अब यह पोस्टर, बैनर और इसका प्रचार करनी को अवशक्ता नहीं दुसरा मैं लोगों के साथ जुड़ा हूँ तो अब मुझे लोगों को किसी प्रकार का कोई उनको होट के बदले में कुछ उनको सेवा देने की अवशक्ता नहीं है मैं लोगों से मिलूँगा लोगों के घर जाओंगा पदयातरा निकालूँगा जो बुझरूग लोगे उनका अशिरवाद लूँगा और house to house और man to man campaign करूँगा और मेरा विश्वास है कि मैं अच्छे मारजें से चुनाओ जितूँगा ऐसा मेरा विश्वास है इस बार तीन हैट्रिक लगनी है एक तो मोदी सरकार की हैट्रिक एक नरेंद मोदी अगर इस टर्म में आते हैं तो बहुत बड़ी बात होगी कोई गैर कॉंगरेसी सरकार तीसरी बार पहली बार आएगी दूसरी बार भी पहली बार आई थी और तीसरा नागपुर से आप दुबारा जीत कराएंगे तीसरी बार जीत कराएंगे तो कितनी कठिन ये डगर लगती है मोधी की तीसरी टम और आपका तीस कि इस यद में स्टाब करेंगे। सब्सक्राइब सब्सक्राइब सब्सक्राइब